नमस्कार, आप देख रहे हैं न्यूज़ पीआर, मैं हूं आदेशपुरी। बिहार में भी कोई भी कार्यक्रम हो रहा है तो उसके लिए हम देख रहे हैं, बिहार या क्या पूरे देश में देखें तो उसके लिए है कि आपको कोरोना मुक्त होने का सर्टिफिकेट जरूरी है। पिछले दिनों ही जब आरसीपी सिंह दिल्ली गए हुए थे और उन्हें मंत्रिमंडल में शपथ ग्रहण के लिए आना था तो उससे पहले उनका R T P C R test कराया गया। वही आज हमने सुबह मॉर्निंग न्यूज़ में बताया भी कि 15 अगस्त को जो परेड होने वाला है उसके लिए भी हर एक अधिकारियों और सिपाहियों का कोरोना निगेटिव रिपोर्ट होना जरूरी है, यानी कि कोरोना का उन्हें जांच कराना पड़ेगा। यही प्रक्रिया अपनाई गई है आपको असिस्टेंट प्रोफेसर की नियुक्ति से संबंधित। आपको बता दें कि उनके साक्षात्कार के लिए यानी कि इंटरव्यू में शामिल होने के लिए जरूरी है कि अभ्यर्थी का RTPCR टेस्ट निगेटिव हो, लेकिन समस्या यहीं से शुरू हो रही है। आपको पता होगा, आप जानते भी होंगे, आप इससे उलझे भी होंगे कि बिहार में RTPCR का टेस्ट कराना कितना मुश्किल है और उसका रिपोर्ट जो है वो कितना देरी से आता है। और इसी के शिकार हो रहे हैं जो कैंडिडेट हैं, वो असिस्टेंट प्रोफेसर के जो कैंडिडेट हैं, उनका कहना है कि आ, जो संस्थाएं हैं जिनको इंटरव्यू लेना है उनको द्वारा पहले ही कह दिया गया है कि RTPCR नेगेटिव रिपोर्ट होना चाहिए, लेकिन पाँच से सात दिन या उससे ज़्यादा दिन लग जा रहे हैं ये रिपोर्ट आने में। ऐसे में उनका इंटरव्यू प्रभावित हो रहा है। चलिए आपको हम पूरी खबर बताते हैं कि आखिर मामला है तो क्या। आ, बता दें कि बिहार राज्य विश्वविद्यालय सेवा आयोग द्वारा सहायक प्राध्यापकों की बहाली के लिए इंटरव्यू के शेड्यूल की घोषणा हो गई है। इंटरव्यू के बाद नियुक्ति प्रक्रिया पूरी होगी, लेकिन एक और अभ्यर्थी इस प्रक्रिया की शुरुआत का इंतजार कर रहे थे तो दूसरी ओर अभ्यर्थियों का पूरी प्रक्रिया से के अलग अलग मुद्दों पर विरोध भी है। इस संबंध में बिहार राज्य विश्वविद्यालय सेवा आयोग अभ्यर्थी संघ के अध्यक्ष डॉक्टर सौरभ झा का कहना है कि इंटरव्यू में RTPCR टेस्ट की निगेटिव रिपोर्ट को अनिवार्य किया गया है, लेकिन आमतौर पर रिपोर्ट आने में पाँच से सात दिन का वक्त लग रहा है। ऐसे में यह जरूरी नहीं कि हर व्यक्ति की रिपोर्ट सही वक्त पर मिल जाए, इसलिए महामारी के हालात में इंटरव्यू की तिथि को आगे बढ़ाया जाना चाहिए। इसके अलावा संघ ने सभी योग्य और अयोग्य आवेदकों की सूची भी जारी करने और अयोग्य उम्मीदवारों आवेदकों की आपत्ति दर्ज करने की मांग की है। साथ ही अभ्यर्थियों का मांग है कि सभी अभ्यर्थियों को साक्षात्कार में शामिल होने का मौका दिया जाए, इससे अभ्यर्थियों की परेशानी नहीं होगी। वही आपको बता दें कि सभी विश्वविद्यालय के जारी रोस्टर लिस्ट में गड़बड़ी करने का भी आरोप लग रहा है। अभ्यर्थियों ने आयोग द्वारा सभी विश्वविद्यालयों के जारी रोस्टर लिस्ट में गड़बड़ी करने का भी आरोप लगाया है। उनका कहना है कि स्वतंत्रता सेनानियों के आश्रितों को मिलने वाले आरक्षण का लाभ कोटि में नहीं दिखाया गया है, जो बिहार आरक्षण नियमावली का उल्लंघन है।
इन अपनी इन्हीं आपत्तियों और मांगों को लेकर अभ्यर्थियों ने आयोग के अध्यक्ष डॉक्टर राज्यवर्धन आज़ाद से मुलाकात कर ज्ञापन दिया। साथ ही राज्यपाल, मुख्यमंत्री, उप मुख्यमंत्री, शिक्षा मंत्री को भी आवेदन दिया है। तो आपने देखा कि कैसे बिहार में असिस्टेंट प्रोफेसर की बहाली का भी मामला जो है उस पर भी आरोप लग रहा है अनियमितता का। इसके अलावा RTPCR जो टेस्ट है वो निगेटिव होना और उसमें समय लगना, इनसे जो है वो अभ्यर्थी काफ़ी परेशान है। उनका कहना है कि ये या तो इसे ख़त्म किया जाए या फिर पूरे साक्षात्कार की प्रक्रिया को आगे के लिए टाल दिया जाए, क्योंकि इनसे काफ़ी दिक्कत हो रहा है। इसके साथ ही साथ उन्होंने ये भी कहा है कि वैसे कैंडिडेट जो कि साक्षात्कार योग्य जिनको नहीं घोषित किया गया है उनका भी आपत्ति लिया जाए, आखिर किन कारणों से उन्हें नहीं किया गया है सिलेक्टेड इंटरव्यू के लिए, या फिर अगर कोई गड़बड़ी है तो आपत्ति उन्हें मांगा जाए, उन पर सुधार किया जाए। इसके साथ ही साथ स्वतंत्रता सेनानी के आरक्षण के मामलों का जो लिस्ट है उसे जारी नहीं किया जा रहा है, इसको लेकर भी जो कैंडिडेट हैं वो इसके आधार पर अनियमितता की बात कर रहे हैं। और उन्होंने राज्यवर्धन आज़ाद से, जो कि इसके सचिव हैं, आयोग के अध्यक्ष हैं, उनसे भेंट भी किया और राज्यपाल, मुख्यमंत्री, शिक्षा मंत्री को ज्ञापन भी दिया इन्होंने। तो अब देखने वाली बात है कि RTPCR का मामला जो है साक्षात्कार के लिए कितना प्रॉब्लम क्रिएट कर रहा है, उसको ध्यान में रखते हुए क्या राज्य विश्वविद्यालय आयोग जो है ये साक्षात्कार के डेट को आगे बढ़ाता है या फिर आ, जो ये आवश्यक किया गया है कि RTPCR test निगेटिव होना चाहिए, इसमें संशोधन किया जाता है और एंटीजन टेस्ट को दिया जाता है या फिर इसको इससे मुक्त किया जाता है, ये समय बताएगा। लेकिन फिलहाल छात्र जो है इसके कारण बहुत परेशान हैं और वो तरह तरह से आपत्ति उठा रहे हैं इस पूरे भर्ती प्रक्रिया को लेकर। तो फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। वीडियो पसंद आए लाइक शेयर करें, हमारे चैनल न्यूज़ पीआर को सब्सक्राइब जरूर कर लें। धन्यवाद।